यूपी के मौसम समचार में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं क्लीन न्यूज यूपी जानेंगे यूपी के सभी जिलु के मौसम का हाल तो बिना स्किप किये वीडियो को पूरा देखें चलिए जानते हैं आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश में मौसम कैसा रहने वाला है उत्तर प्रदेश के कौन-कौन से लागों में किस तरीके का तापमान रहने वाला है क्या उत्तर प्रदेश में कडाके की ठंड का एसास होगा या फिर ठंड से राहत मिलती हुई दिखाई देगी क्या उत्तर प्रदेश में आने वले दिनों में मौसम में काफी जादा गर्मी देखने को मिलेगी या फिर बारिश होने के संभावना जिताई जा रही है ये सब हम जानेंगे लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं उत्तर प्रदेश के अलग-अलग जिलो का हाल यानि कि कहाँ पर कैसा मौसम रहने वाला है और कितना जादा तापमाल बना हुआ है तो आपको बता दे कि उत्तर प्रदेश में लगाता ठंड का असर देखने को मिल रहा है हलाकि अभी कोई भी सर्दी से राहत मिलने के आसान नहीं है जिहां मौसम विवाग ने सफस्ट कर दिया है कि अभी उत्तर प्रदेश में ठंड बरकरार रहने वाली है और ठंड से राहत नहीं मिल रही है आपको बता दे कि बीत दिनों से हुई बारिश ने कई जगहों पर मौसम काफी जादा गड़ बड़ा दिया है ऐसे में मौसम विबा का कहना है कि अगले हफते फ़र से बारिश होने के आसार जताए जा रहे हैं आपको बता दे कि दिसंबर से कडाकी की सर्द जादा बढ़ गया शरिवार को काफी जादा धुंद पूरे उत्तर प्रदेश में चाही रही है आपको बता दे कि लोग गर्म कपड़े पहनते हुए नसराय वहीं मौसम विबा का कहना है कि 6 और 7 फरवरी को कोहरे के साथ शीतल लहर चलने की संभाबना मौसम विबाग ने जदाई थी ऐसे में 6 फरवरी का दिन भी काफी जादा शीतल दिन रहा आपको बता दे कि अब 7 फरवरी को भी शीतल लहर चलने की संभाबना है हाला कि 8 फरवरी को घना कोहरा चाहे रहेगा और 8 फरवरी की शाम से बादलू के आवजा ही शिरू हो जाएगी मौसम विबा का कहना है कि 9 फरवरी को गुंदा बादी के आसाल बन रहे हैं 10 और 11 फरवरी को बादल भी शाने वाले हैं तो कुल मिलाकर उत्तर प्रदेश का मौसम जो है वो पूरी तरह बदलने वाला है आपको बता दे कि उत्तर प्रदेश में बारिश के कारण काफी तीजी से ठंड बढ मौसम विवा का कहना है कि अभी भी यूपी में ठंड से कोई भी राहत मिलने के आसान नजर नहीं आ रहे हैं क्योंकि यूपी के अधिक्ता जिलो में अभी भी कोहरा और ठंड से राहत नहीं मिलेगी मौसम विवा का कहना है कि यूपी के कानपूर, गोरकपूर, मेरट, आगर साइट काई जिलो में कोल्ड डे कंडिशन है इसी के साथ घना कोरा चाया हुआ है यानि की कानपूर गोरकपूर मेरट आगराइन सभी जिलो में काफी तेज ठंड का प्रकोप देखा जा रहा है मौसम विवाग की कहना है कि अगले दो दिन तक मौसम ऐसा ही रहेगा नौ हे लगणों में 10 10 गरी सेसे वरण अदिक्तम तापमान यहां दिफ फान वं और गरी साथ है ब्ल्екपूर में 31 गरी सल्सेथ के आसपास है मेरत में अधिक्तम तापमान 16 नियुनितम तापमान 5 डिग्री सलसेस है अगरा में अधिक्तम तापमान 19 और नियुनितम तापमान यहां पर 7 डिग्री सलसेस के आसपास रिकॉर्ड किया जा रहा है यानि की तापमान में लगाता गिरावट हो रही है और खास त कम तापमान बढ़ने की संभावना नहीं है यानि की ठंड इसी तरीके से यूपी में अपना सर दिखाएगी। बागी सभी जिलों में मौसम पहले की तरह सामाने रहेगा। हर दिन मौसम से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही आप न्यूस को कहा से देख नहीं हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं और एक प्यारा सा लाइक कर दें। धन्यवाद।